के हलो एबरिवन शिफ्शक्थी चैनल में आप सब का स्वागत है आज जो मैं वीडियो वनाऊंगी वो दिवाइन मेसक्राइन की अवेकनिंग के उपर वनाऊंगी जब दिवाइन मेसक्राइन की अवेकनिंग हो T Niya कया आट किसे मैसकुषाइन और दियुएकनी के सब्सक्राइब कर साथा है सब्सक्रेकți Weора divine feminine का जो decision making बहुत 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 जादा strong हो जाता है बहुत ही जादा powerful हो जाता है अब तक जो divine feminine क्या करती थी जो भी decision लिए अपनी life में आपने awakening से पहले वो आपके सारे wrong थे या आप गलत direction में जा रही थी या गलत decision ले रही थी आप ठीक है but awakening के process में आते ही आप धीरे धीरे जैसे जैसे हील होती गई वैसे वैसे आपका decision था आपके life के आप बहुत अच्छे से लेने लगी आपको पता चल गया है कि आपको decision कब कैसे लेना है ठीक है अगर आप ऐसा कर रही है आपकी life में होने लगा है आप जो decision ले रही है बहुत ही जादा अच्छा है आपकी life के लिए बहुत अच्छा है आपकी personal life के लिए बहुत अच्छा है ठीक है आपकी career के लिए बहुत अच्छा है तो यह सबसे बड़ा sign होता है आपके DM की awakening start हो चुकी है ठीक है यह सबसे पहला sign है जब आपके DM की awakening start हो जाती है दूसर sign है self love एक होता है self love आपके अंदर self love की कमी है आप self love नहीं करते हो ठीक है किसी ने बोल दिया और आप करने लगे बड़ अंदर से अवास नहीं आ रहे है आप अंदर से feel नहीं कर रहे है कि मेरे अंदर अभी self love है या मैं self love करती हूँ या किसी के कहने पर ही सिर्फ कर रही हूँ तो यह self love नहीं है self love को आप ऐसे पहचान लगती है आपके अंदर अब आपसे कोई भी कुछ भी बोलता है आपके physical appearance के लिए कुछ भी बोलता है आपके complexion के लिए कुछ भी बोलता है आपके career के लिए कुछ भी बोलता है आपके किसी भी चीज को लेकर आपसे especially बोलता है वो भी आपके physical body को लेकर अगर आपके बारे में कोई कुछ गलत बोलता है, आपको कोई फर्क नहीं पड़ता, आप ट्रिगर नहीं होते हो, और आपको किसी भी तरीके से आप लो वाइबरेशन में नहीं जाते हो, तो यह होता है, सेर्फ लफ आपके अंदर आप नैचरली डैबलब हो चुका है, ठीक लोग आपकी हाइट के लिए क्या बोलते हैं, अगर आपको इन सब बातों से अपकोई भी फर्क नहीं पड़ता है, तो आपके अंदर सेल्फ लफ नैचरली आ चुका है, जो की डियम की अवेकनिंग का सेकेंड साइं है, ठीके, तो यह दो साइन बताए हैं मैंने, ठीके, आपके अब भी सही से हील नहीं हुए हैं, या वो अभी ऐसे पूरी तरीके से अवेकनिंग के प्रॉसेस में नहीं है, पर जैसे आपके अंदर धीरे धीरे अनकंडिशनल लफ डैवलप होने लगता है, आप पॉर्गिव करने लगते हो, लोगों को फॉर्गिव करने लगत और फिर उस रास्ते पर नहीं जाते हो, जो रास्ता गलत है, ठीक है, यह सब आपके अंदर नेचरली आ रहा है, तो आप समझ जाना आपके काउंटर पार्ट की भी अवेकनिंग स्टार्ट हो चुकी है, यह थी तीन साइन, नेक्स्ट है, जब आप अवेकन्ड होते हो, बहुत जादा हाड एनरजी होती है, तो जब आपके उपर, जब आप अनवेकन्ड होते हो, आपके उपर बहुत ज़्यादा मैस्कुलाइन एनरजी हावी होती है, मैं अपना एक्सपिरियंस बताओ, मेरे उपर बहुत ज़्यादा मैस्कुलाइन एनरजी हावी थी, और दिखता है आपकी personality में ego दिखता है ये सब चीज़े अगर आपके अंदर होती है तो ये आपके आपके भी unawakened का sign है आपके person का भी unawakened का sign है बर जैसे ये आपकी awakening स्टार्ट हो जाती है आप इस जर्णी में आगे धेरे धेरे बढ़ते हो आपकी जो body होती है बहुत ही ज्य ज्यादा hard थी पर आप मेरी जो body है बहुत ज्यादा soft होती चली जा रही है ठीक है आपके अंदर self love naturally develop होने लगा है आपकी जो body है वो पहले से change होने लगी है जो कि ये बताती है कि आपके counterpart की भी awakening स्टार्ट हो चुकी है ठीक है अगर ये सफसाइन आपके अंदर आ रहे हैं develop हो रहे हैं तो समझ जाईए आपके counterpart की भी awakening स्टार्ट हो चुकी है ठीक है नेक्स्ट है आपका जो divine feminine होती है उसको health की problem बहुत जादा रहती है ठीक है health में कोई ना कोई issue बना रहता है जब वो अपने कावी partner के साथ होती है या unawakened होती है बड़ जब awakening के process में आती है तो अगर आपको अब लग रहा है कि आपकी पहले से health बहुत अच्छी रहने लगी है आप पहले से healthy रहते हो तो समझ जाईए अब आपके counterpart की awakening स्टार्ट हो चुकी है ठीक है next है आपका आपको angels number 96696 या 969 या 369 इस type की synchronicity हो रही है जो की divine की तरफ से sign होता है आपके person के लिए जो awakening को दिखाता है next है आपका जब आपके अंदर आपके अंदर जितना भी फिर होता है वो सब निकल जाता है आपको किसी बात को लेकर फिर नहीं होता है जाहें वो आपकी personal life हो जाएं वो आपकी family हो जाएं वो का DM हो ठीक है आपके DM की life में क्या चल रहा है आपकी DM स्टार्ट हो चुकी है देखें जब DM की awakening होती है तो नहीं एक दिन में हो जाती है नहीं एक महिने में ठीक है इसमें भी काफी time लगता है जैसे आपकी awakening लंबी चलती है ऐसे आपके counterpart की awakening लंबी चलती है उनके जो भी issue blockages होते उनको भी हील होना होता है तो आपको अगर यह स में आ जाएंगे और सब को ठीक हो जाएगा नहीं आपको यह sign divine दे रहा है ठीक है आपको divine कि थ्रू यह सब सारे sign मिल रहे है क्योंकि आप अभी no contact में हो या आपकी बात नहीं चल रही है तो divine से आप अपने person से disconnect हो तो divine आपको कही ना कहीं से यह message देता रहता है यह sign देता रहता है कि आपके person के awakening start हो चुकी है आपको परिशान होने की जरूरत नहीं है ठीक है तो कहां थे हम लोग fearless हो जाते हैं आपके अंदर fear नहीं रह जाता है किसी भी बात को लेकर ठीक है तो आप समझ आना आपके counterpart के awakening start हो चुकी है next is no obsession आपको अपने reunion को लेकर obsession नहीं है आपके अंदर किसी भी तरह का trust tissue नहीं है तो आप समझ आना अब आपके counterpart के awakening start हो चुकी है ठीक है next है आपको अगर dream में अपने जो आपके partner है वो अगर dream में आपको पूजा करते हुए दिख जाते हैं या spiritual बाते करते हुए दिख जाते हैं या meditation करते हुए दिख जाते हैं तो ये बड़ा sign होता है कि आपके person की awakening start हो चुकी है जो कि divine आपको dream के थुरू दे रहा है ऐसा हो सकता है वो आपको शिव की पूजा करते हुए दिख जाए राधा क्रेशन जी की पूजा करते दिख जाए साइं बाबा की पूजा करते हुए दिख जाए या वो जिसको भी मानते हैं आप जिसको भी मानते हैं उनकी पूजा करते हुए दिख जाए तो आप समझ जाना कि ये divine sign दे रहे हैं आपके person की जो awakening हुई है उसको डे कर ठीक है तो ये सब सारे sign अगर आपको मिल रहे हैं तो आप समझ जाना आपके counterpart की awakening start हो चुकी है next है आपके आपका जो adaptation ह हैं आपको 10 महिने हो गए हैं 11 महिने हो गए हैं एक साल हो गया है दो साल हो गया है ठीक है आपके person जब lot कर आते हैं अगर spiritual बाते करना start कर दे हैं भगवान को लेकर बात करना start कर दे तो आप समझ जाना कि आपके person awakening के process में हैं ठीक है क्योंकि इससे पहले जब वो unawakened थे त healing हो जाती तब वो spiritual बाते करना start कर देते हैं ठीक है नेक्स है आप खुद पर focus बहुत जादा करने लगते हो अपने DM को छोड़के आप खुद पर focus करने लगते हो अभी तक क्या था आप खुद पर focus नहीं कर रहे थे अपने DM पर focus कर रहे थे उनकी life में क्या चल रहा है वो क अपनी life में जादा interest लोगे अपनी personal life को आप बहुत जादा important होगे आप अपने हर एक area को heal करने की कोशिश करोगे चाहें वो आपका career हो आपकी health हो आपकी family हो आपकी personal life हो इन सब चीजों को आप बहुत जादा improve करने की कोशिश करोगे ठीक है next है आपका आप ऐसे dream देख सकते हो जिसमें आप डरे हुए हो बहुत डर कर भाग रहे हो या आपको किसी चीज से डर लग रहा है यह भी एक awakening का process होता है जब आपके डियंग की awakening होती है क्योंकि देखिए awakening easy नहीं होती है easy नहीं जीए अवेकनिंग होती है नहीं counterpart की awakening easy होती है क्योंकि आप एक डर के साथ awakening आपको दी जाती है ठीक है जिसमें डर भी होता है depression भी होता है anxiety भी होती है stress भी होता है कार्मिक भी होते है और बहुत सारी चीजे जिसमें सबसे ज़्यादा हो जो होता है वोता है fear तो ऐसे dream आपको आ सकते हैं जिसमें आप बहुत जाला डर रहे हो या आपके person डर रहे हैं आप उनको देख रहे हैं वो डर रहे हैं किसी चीज से लेकर तो ये awakening का process है जिसमें आपके counterpart की awakening स्टार्ट हो चुकी है ठीक है नेक्स्ट है आपको देखिए ये मेरा personal experience हो सकता है आप मैंसे बहुत से लोगों को ये resonate ना करें बट ज़्यादा से ज़्यादा ये resonate करेगा जब मैं अनवेकन थी ठीक है awakening के process में नहीं थी या थी क्योंकि dark night of the soul भी जो हमारा process होता है वो spiritual awakening का सबसे पहला stress होता है ठीक है तो जो divine family unavacened होती है उसको मीठा खाना पसंद नहीं होता है मैं अपना ये experience बतारी मुझे बिल्कुल भी मीठा खाना पसंद नहीं था मैं हमेश्था spicy खाती थी past food खाती थी और ज़्यादा जैसे tea coffee cold drink वगएरा नहीं लेती थी hot चीज़े जैसे चाय हो गया आपका coffee हो गया और चट पटा हो गया बहुत ती चीज़े खाती जो कि masculine energy को indicate करता है आपकी जो कि overactive थी थी अब बहुत ज्यादा spicy खा रहे ओ बहुत ज्यादा फास्ट फूड का रहे ओ बहुत ज्यादा चाय ले रहे हो बहुत ज्यादा कॉफी ले रहे हो जो कि आपकी साफ साफ किलियर साइन है कि मेरे उपर जो थी ओ मैसको एनरजी बहुत जादा हावी थी पर जैसे जैसे मैं इनावर्क किया आगे बड़ी जन्री में तो मुझे जो अभी तक मीठा खाना नहीं पसंद था धीरी धीरे मुझे मीठा खाना बहुत अच्छा लगने लगा ठीक है यह सब चीजे मतलब जो कि बहुत ही सॉप्ट होती है बहुत है आपको अपकी यापकी घल्ट लिए बहुत अच्छी होती है तो कहीं नहीं कि अगर आप मीठा ले रहे हो बैलेंस में यह भी नहीं बहुत जादा आप श्पाइसी भी ले ले रहे हो पर आपगाने लिमिट म बहुत जादा ले रहे हो या बहुत जादा कॉफी ले रहे हो और मीठा बिल्कुल भी पसंद नहीं बैलन्स हो जाएगा आपका अब आप जो भी खाओगे बैलन्स में रहेगा इंबैलन्स कुछ भी नहीं होगा आपकी हेल्थ में भी इंप्रुमेंट होता है पसंद आने लगी है तो आप समय जाना आपके counterpart के awakening स्टार्ट हो चुकिए है यह मेरा personal experience है हो सकता है आप मैंसे बहुत से लोगों को resonate हो हो सकता है आप मैंसे बहुत से लोगों को resonate ना हो तो प्रोसेस में इसलिए माइंड मत कीजिएगा इस बात को ठीके नेक्स्ट है आपका अंदर कॉनफिडेन का लेपिल इतना ज्यादा बढ़ जाता है जो अभी तक आपके अंदर नहीं था अनवेकन डिय अनदर बिल्कुल भी कॉनफिडेंट नहीं होता है बहुत ही ज्यादा ल के प्रोसेस में आती है तब दीरे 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 क्या जो कॉन्फिडेंट वो बढ़ने लगता है जो कि आपकी मैस्कुराइन एनरजी को शो करता है अगर आपके अंदर कॉन्फिडेंस बढ़ गया है अब बहुत ज्यादा फियरलेस हो गए हो अब आपको अपने रियूनिन को बहुत बहुत अच्छा हो चुका है अगर यह सबसाइन आपको मिल रहे हैं साथी साथ आपको 96696969369 की सिंक्रोनों सी टीवी कंटीनी हो रही है तो कहीं ना कहीं आप एक परसन की अवेकनिंग स्टार्ट हो चुकी है इसमें भी बहुत लंबा प्रोसेस लगता है एक दिन में नहीं हो जाता है यह ठीक है तो आपको पेशिंस रक्ânकत अच्छाना है और अपनी जनी में आगए बढ़ते चले जाना है तो अगर आपको यह सबसाइन मिलते हैं अपनी जनी मे तो आप समझ जाना है कि जो आपके काउंटर पार्ट है उनकी विवेекनिंग धीरे-धी लिए स्टार्ट होना शुरू हो चुकी है बट आगे आपको अपने परसन को डिस्टर्ब नहीं करना है जाकर नहीं किसी तरीके से ज्यादा हरबड़ी मचानी है नहीं जल्द बाजी करनी है ठीक है आपको पेशेंच रखना है और इनवर करते रहना है और जो भी आपका परपस को पूरा करना है और तब जाकर आप दोनों का रियूनियन हो जाएगा ठीक है तो यह था तिवायन मेस्कुलाइन की अवेकनिंग के ऊपर नेक्स वीडियो मैं फेर मिलूंगी तब तक लिए अपना ध्यान रखिए खुज रही है सौस्त रही है